स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम होम टैब के अंदर सेल ग्रुप में जो फॉर्मेट वाली ऑप्शन है उसके अंदर हम जो है वो Move और कॉपी शीट्स को डिस्कस करेंगे कि Move और Copy Sheet का क्या मतलब है। Move का तो जैसे कि नाम इसका शो कर रहा है कि आप शीट को Move करना चाह रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह। अब ये देखें यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग जो शीट का नाम है, इस शीट को मैं फर्ज करें ये फंक्शन के इस तरफ लाना चाह रहा हूं, तो एक तरीके का तो ये है कि आप इसको यहां से पकड़े माउस के साथ और ड्रैग करके, ये देखें, ये, ये जरा आप नोट करें ये क्या हो रहा है। आ, ये देखें, ये ड्रैग करके अभी ये शीट Move हो रही है, ठीक है। अब यहां पे ला के छोड़ते हैं तो अब ये शीट जो है अब Move होके अपनी असल लोकेशन से इन शीट्स के दरमियान आ चुकी है। तो ये Move करने का आसान तरीका है शीट को एक जगह से दूसरी जगह। अब यहां से भी आप Move कर सकते हैं, Move और कॉपी। अब एक डायलॉग बॉक्स आपके पास खुल जाएगा छोटा सा। अब वो कह रहा है कि Move सिलेक्टेड शीट, कि ये जो फंक्शन डेज थ्री सिक्सटी शीट का नाम है, इसको आप Move करना चाह रहे हैं टू बुक, किस बुक में, शीट फॉर लेक्चर। हाँ जी, शीट फॉर लेक्चर में ही हम इसको Move करना चाह रहे हैं। आप इसकी एक नई बुक भी बना सकते हैं, यानी एक्सेल की एक नई फाइल खुलेगी, उसके अंदर ये शीट चली जाएगी। अगर आप इसी के अंदर, जब देखें हम इस बुक को क्लिक करते हैं तो इसके अंदर जो शीट्स हैं वो ऑलरेडी यहां पे हमें शो हो जाती है, ठीक है। तो अगर आप कह रहे हैं बिफोर शीट, हम कहते हैं कि ये जो शीट हमारी है थ्री सिक्सटी, ये कंसोलिडेट से पहले आ जाए, कंसोलिडेट जो शीट है उससे पहले, बिफोर शीट लिखा हुआ ना, उससे पहले आ जाए और हम ओके कर दें। अगर आप एक ऑप्शन है क्रिएट अ कॉपी, अगर आप इस ऑप्शन को चेक कर देते हैं तो ये भी इधर पड़ी रहेगी और इसकी एक और कॉपी जो है वो कंसोलिडेट से पहले चली जाएगी। तो अभी हम इसको अनचेक करते हैं और ओके कर देते हैं। देखिए अब ये शीट जो है कंसोलिडेट से पहले आ गई है, यानी पहली शीट बन चुकी है, Move हो चुकी है अपनी असल लोकेशन से इस तरफ। आप माउस के साथ भी ड्रैग करके इसको Move कर सकते हैं। अब हम फिर इसको कॉपी करते हैं, Move करते हैं और एंड पे डाल देते हैं, लेकिन ये भी हमारी कायम रहे यहां पे। तो हम यहां पे Move और कॉपी पे क्लिक करते हैं और sheet for lecture, function days, create a copy. अब बिफोर किससे हम कहते हैं कि Move टू एंड, कि एंड पे चली जाए और इसकी कॉपी जाए, यानी ये भी पड़ी रहे और इसकी एक कॉपी चली जाए। तो हम ओके करते हैं। तो अब ये देखें यहाँ पे ये आ चुकी है शीट हमारी और इसका नाम भी थोड़ा सा तब्दील हो चुका है, टू उसने साथ में खुद ब खुद डाल दिया है। अब हम यहां से चेक करते हैं, यहां से आप पीछे जा सकते हैं, पहली शीट जो है उस पर जाते हैं हम।
मैं अब ये देखें, ये भी यहाँ पे पड़ी हुई। तो इस तरह आप शीट को Move करके और कॉपी ऑप्शन भी यूज कर सकते हैं। अब Tab Color है, टैब क्या है, देखें ये जो शीट के ये जो निशान लगे हुए हैं, जैसे ये सब टोटल है, ये कंसोलिडेट है, इनको टैब बोलते हैं। आप इनका कलर भी चेंज कर सकते हैं यहाँ से, Tab Color फर्ज करें हम रेड करना चाह रहे हैं, देखिए कंसोलिडेट रेड हो गया। अब ये सब टोटल वाली जो शीट है इसको हम जो है Tab Color इसका ग्रीन करना चाह रहे हैं, देखें ग्रीन हो गया। तो इस तरह आप Tab Color भी यहां से चेंज कर सकते हैं फॉर the identification और रिकग्निशन के लिए कि पहचान रहे इनकी। हम ये यहां से भी राइट क्लिक करके Tab Color यहां से भी ये ऑप्शन यूज कर सकते हैं। तो uh, आप लोग जो है वो अब Tab Color जो है वो अब दे सकते हैं। इसमें मोर कलर में जाएंगे तो पूरी ये शीट खुल जाएगी, ठीक है। यहां से भी आप इसको कस्टम कलर ये चेंज कर सकते हैं। अच्छा, अब हम बात करेंगे, इंपॉर्टेंट बात होगी और है वो है प्रोटेक्ट शीट। देखिए प्रोटेक्शन जो है वो दो किस्म की होती है, एक फाइल लेवल प्रोटेक्शन होती है, एक जो होती है वो शीट लेवल प्रोटेक्शन होती है। शीट लेवल प्रोटेक्शन ये कहती है कि फर्ज करें आपकी यहाँ पे हम कोई शीट, ये शीट निकाल लेते हैं। अब आपका ये इंपॉर्टेंट डाटा है, आप चाह रहे हैं कि लोग इसको देख लें बट लोग इसमें तब्दीली ना करें, ठीक है। तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फॉर एग्जाम्पल हम कुछ सेल सेलेक्ट, हम कहते हैं ये जो है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई तब्दीली ना करें, तो आपने इसको एक दफा सिलेक्ट कर लेना है और फॉर्मेट सेल के अंदर यहां पे प्रोटेक्ट शीट पे आपने क्लिक करना है। लेकिन एक बात आपने यहां पे जो गौर से समझनी है वो है लॉक सेल की ऑप्शन। ये आपकी एनेबल होनी चाहिए। एनेबल मीन कि अभी ये जो लॉक है ये थोड़ा सा हाईलाइट सा आपको नजर आ रहा होगा, अभी ये एनेबल है। अगर हम इसको डिसेबल कर देते हैं तो फिर हमारी शीट लॉक नहीं होगी। तो सबसे पहले जब आपने लॉक करना है शीट को, लॉक का मतलब मतलब है कि कोई इसमें कोई तब्दीली ना कर सके, तो उस वक्त से पहले आपने लॉक सेल को पहले एक दफा क्लिक कर लेना है ताकि ये हमें हाईलाइट हो जाए। अब हम प्रोटेक्ट शीट पे क्लिक करेंगे, हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसको समझना बड़ा जरूरी है, गौर से देखिएगा। वो कह रहा है कि protect worksheet and content of locked cell, कि जो सेल आपने लॉक किए हैं उनको मैं प्रोटेक्ट करने लगा हूं पासवर्ड देने में। कोड वर्ड है, हम कुछ भी देते हैं। चले हम देते हैं वन टू थ्री फोर। आपने वन टू थ्री फोर नहीं देना बल्कि अपनी मर्जी का दीजिएगा और लोगों को बताइएगा भी ना। अब यहां तक बात क्लियर होगी। अब आगे है कि भाई इसको मैं लॉक तो करूंगा, लेकिन अगर आप यूजर्स को जो इस शीट को इस्तेमाल करने वाले हैं कुछ अलाउ करना चाहते हैं, यानी ये सारी ऑप्शंस हैं, हम आ, मतलब यूजर रो इंसर्ट कर ले, यूजर कॉलम इंसर्ट कर ले, but user is unable to change the data, data change नहीं कर सकेगा। जिन जिन कामों को आप अलाउ कराना चाह रहे हैं उनको आपने चेक लगा देना है, राइट। अगर कुछ भी अलाउ नहीं करना चाह रहे तो फिर आप किसी चीज पे चेक ना लगाएं, और हम इसको ओके कर दें। ये दोबारा हमसे पासवर्ड पूछेगा तो हम वही पासवर्ड जो है वो दोबारा इधर एंटर कर देते हैं और ओके कर देते हैं। Now this part of our sheet have protected. अब आप इस पे चेंज नहीं कर सकते। Let's suppose मैं इधर करता हूं ऑप्स, ये आप नोट कर रहे होंगे, उसने कहा खबरदार नेड़े राओ, ये हमारी जो शीट है ये प्रोटेक्ट है। The cell or or chart that you are trying to change is protected and therefore read only, यानी आप इसको रीड कर सकते हैं, आप इसमें तब्दीली नहीं कर सकते। ये देखें मैं बार बार तब्दीली करने की कोशिश करता हूं। अब अगर मैं यहां पे तब्दीली करूंगा तो यहां पे भी नहीं होगी, क्योंकि उसने पूरी शीट को जो है वो प्रोटेक्ट कर दिया। तो अब हम इसको अगर अनप्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप इसको अनप्रोटेक्ट करेंगे। इसी तरह वो आपसे पासवर्ड पूछेगा, हम यहाँ one two three four password देते हैं और ये ओके कर देते हैं। अब आप इधर कोई भी तब्दीली कर सकते हैं, कोई डिलीट कर सकते हैं, डाटा डाल। तो इस तरह स्टूडेंट्स आप जो है प्रोटेक्ट शीट जो है वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जी अब हम वर्कबुक लेवल प्रोटेक्शन की बात करते हैं। इसमें यह है कि आपको अपनी जो वर्कबुक को सेव एज करना पड़ेगा, ठीक है। सेव एज पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये वर्कशीट आ गई है और यहाँ पे आपको एक टूल की ऑप्शन मिलेगी। अब इस वर्कबुक का नाम फर्ज करें मैं रख देता हूं P R O T E protect workbook, और हम इसको डेस्कटॉप पे रख देते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे टूल्स के अंदर जाएंगे और जनरल ऑप्शंस यहां पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। वो कह रहा है पासवर्ड टू ओपन, हम यहाँ पे पासवर्ड दे देते हैं, पासवर्ड टू मॉडिफाई तब्दील करने के लिए, दोनों पासवर्ड आपने दे, ठीक है। रीड ओनली रिकमेंडेड अगर चेक कर देंगे तो फाइल खुल जाएगी, लेकिन वो सिर्फ रीड होगी, उसमें तब्दीली नहीं कर सके। तो अभी हम सिर्फ फाइल खोलना भी नहीं चाहते। ओके, दोबारा पासवर्ड वो आपसे पूछेगा दो दफा, वो आपने रीटाइप करना है। ओके, और अब हम इसको आ, सेव कर देते हैं। अब ये हमारी फाइल जो है वो डेस्कटॉप पे सेव हो चुकी है। तो यहाँ पे सब टोटल एक फोल्डर है हमारा, यहाँ पे इसके अंदर ये फाइल पड़ी हुई है, ये प्रोटेक्ट वर्कबुक। इसको जब मैं खोलता हूं तो आप जरा नोट करिएगा, वो सबसे पहले हमसे पूछेगा कि भाई आप जो है पासवर्ड दें।
विदाउट पासवर्ड जो है वो आप इसको नहीं खोल सकते। तो ये होती है वर्क बुक लेवल प्रोटेक्शन, कि आपकी वर्क बुक खुलेगी नहीं। और जो हमने पहले पढ़ी थी वो वर्कशीट लेवल प्रोटेक्शन की, कि वर्कशीट आप दिखा दें लोगों को लेकिन उसमें कोई तब्दीली ना कर सके कर सके। तो अभी हम जब पासवर्ड देंगे इसको तो फिर ये दो दफा हमसे पूछेगा पासवर्ड, तो फिर ये फाइल जो है खुलेगी। अब आप इस फाइल को यूज कर सकते हैं। तो अगर आप अपनी फाइल जो है वो अनऑथराइज्ड लोगों से दूर रखना चाह रहे हैं तो आपको जो है वो वर्कशीट और वर्कबुक लेवल प्रोटेक्शन जो है वो करनी पड़ेगी।